नमस्कार दोस्तों, उम्मीद कर रहा हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और जैसा कि मैंने पिछले सप्ताह बताया था आपको कि हम हर सप्ताह एक इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था की समसामयिकी से संबंधित टॉपिक लेंगे और उसके साथ साथ बेसिक इकोनॉमिक्स भी समझेंगे। तो उस प्रक्रिया को जारी रखते हुए पिछले लेक्चर में मैंने पेट्रोल की और डीजल की कीमतों के ऊपर बात की थी कि भारत में पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतें कैसे तय होती है, उस पर बात की थी। आज का जो हमारा लेक्चर है बड़ा महत्वपूर्ण लेक्चर है। आज का लेक्चर जैसा कि आप देख पा रहे हैं फॉरेक्स के ऊपर है, विदेशी विनिमय कोष के ऊपर है। और विदेशी विनिमय कोष जब हम पढ़ेंगे तो डेफिनेटली दो चीज दिक्कतें आएगी आपको। पहली दिक्कत तो ये आएगी कि हम में से बहुत से विद्यार्थी इकोनॉमिक्स से संबंधित नहीं हैं, तो उनको थोड़ी सी टर्मिनोलॉजी जो है, अर्थव्यवस्था की जो शब्दावली है, उसमें दिक्कत आ सकती है, कुछ कंसेप्ट में दिक्कत आ सकती है। तो उसका भी एक उपाय किया है मैंने कि मैं सामान्य चीज़ें एक प्रकार से अर्थव्यवस्था की भाषा में ना बताकर सामान्य शब्दों में बताते हुए चलूँगा ताकि आपको समझ में आ जाएगा। और दूसरा मैंने उपाय ये किया है कि आप कंटिन्यू ये वीडियोस इकोनॉमिक्स के जो आ रहे हैं उनको देखते जाना, शॉर्ट नोट्स करते जाना। मैं इनसे आगे जो जो इसमें शब्दावली आएगी ऐसी जो बहुत अच्छे से अलग से समझाई जा सकती है उसके अलग से वीडियो लेके आऊँगा, तो वो भी आगे धीरे धीरे सब समझ में आता जाएगा। तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप अगर मेरे अर्थव्यवस्था के 10 से 15 वीडियो देख लोगे कंटिन्यू तो आपको अर्थव्यवस्था की समसामयिक की भी समझ में आ जाएगी और इसके जो फंडामेंटल है, जो इसका एक प्रकार से बेसिक्स है, वो भी आपके अच्छे हो जाएंगे। तो निश्चित रूप से फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि ऐसा कोई विषय नहीं होता जो हमारी समझ से बाहर हो। हम अगर प्रयास करेंगे तो चीज़ें अच्छे से समझ में आ सकती है। होता क्या, जब न्यूज़पेपर आता है और हम न्यूज़पेपर को देखते हैं तो आर्थिक समसामयिकी से बचने का प्रयास करते हैं। क्यों? क्योंकि उसकी न तो टर्मिनोलॉजी समझ में आती, न उसकी मोडस ऑपरेंडी जो उसकी प्रक्रिया है वो समझ में नहीं आती, तो फिर हम छोड़ देते हैं। कई बार न्यूज़ आती है कि शेयर मार्केट चढ़ा, सोने के भाव गिरे, सोने के भाव बढ़े, शेयर मार्केट गिरा। कई बार आता है कि ये हुआ, इंटरनेशनल मार्केट में ये हुआ, FOREX RESERVE बढ़ा, ये हुआ। मतलब अब देखो ये खबर आई जैसे कि India's forex reserve rise to life time high of 608 billion dollar American dollar. अब ये न्यूज़ कई दिनों से अखबार में चल रही है कि स्वतंत्रता के बाद भारत में पहली बार भारत का फॉरेक्स कोष जो है वो 600 बिलियन अमेरिकन डॉलर को क्रॉस कर गया, रिकॉर्ड हाई। आज तक इतना आंकड़ा कभी नहीं आया।
तो ये न्यूज़ चार जून से ही चल रही है, ठीक है ना, क्योंकि चार जून को जब आंकड़े आए थे उसमें 605 बिलियन के आसपास था, और जब 11 जून को वापस दोबारा आंकड़े आए तो 608 बिलियन हुआ, और आज 11 और 17 18, अब एक या दो दिन में फिर वापस आंकड़ा आने वाला है, तो हो सकता है 608 से 612 13 बिलियन डॉलर पर भी चला जाए। तो ये न्यूज़ हमेशा रहती है, बट हम इसको दरकिनार इसलिए करते हैं कि ये हमें प्रॉपर तरीके से समझ में नहीं आती, इसलिए हम इसको छोड़ देते हैं। तो आज हम यही प्रयास करेंगे कि फोरेक्स क्या है, कौन-कौन सी चीज़ों पर डिस्कस करने वाले हम। तो हम इन पांच चीज़ों पर बात करेंगे आज। सबसे पहली बात करेंगे कि FOREX RESERVE होता क्या है, ठीक है, क्या है FOREX RESERVE। दूसरा हम बात करेंगे कि इस FOREX RESERVE में कौन-कौन से कंपोनेंट्स शामिल होते हैं, कौन-कौन से भाग होते हैं। ये यूपीएससी में कई बार प्रश्न पूछा जाता है, आरएस मेंस में भी पूछा गया है। इसके अलावा पूछेंगे, तीसरा डिस्कस करेंगे कि India's forex all time high 608 billion American dollar जो भारत का फोरेक्स हुआ है, तो क्यों हुआ है, ऐसा क्यों हुआ, तो उसको हम देखेंगे। उसके बाद देखेंगे कि विश्व स्तर पर दूसरे देशों के रिजर्व के बारे में कि भारत कहाँ पे स्टैंड कर रहा है, टॉप पे कौन है, और उसके बाद में देखेंगे इस FOREX RESERVE के फ़ायदे क्या क्या, एडवांटेज क्या क्या है हमारे लिए, क्यों हम इतने खुश हो रहे हैं कि हमारा फोरेक्स 600 को पार कर गया। तो वो पांचवा पॉइंट है, इसको डिस्कस करेंगे। इसके अलावा बहुत सारी छोटी-छोटी बातें, बड़ी-बड़ी चीज़ें, सारी चीज़ें इसके अंदर आने वाली है। लास्ट तक बने रहना, एक एक चीज़ को समझना, वापस अगर समझ में न आए तो उसको वापस सुन लेना, तो निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। सबसे पहला पॉइंट कि एक्चुअल में FOREX RESERVE है क्या। तो मैं अगर इसको हिंदी में कहूँ तो फोरेक्स का मतलब है Foreign Exchange Reserve। अगर अपन इसको सामान्य हिंदी में लिखें तो इसका होगा विदेशी, विदेशी विनिमय कोष, ठीक है। अब देखो तीनों शब्दों को समझते हैं। कोष तो आप समझ गए होंगे, फंड जो हमारे पास में होता है, जैसे अपने घर पे जैसे दो सौ रुपये या पाँच हज़ार रुपये या दस हज़ार रुपये रखे हुए पड़े हैं एक फंड के तौर पे कि कभी भी इमरजेंसी सिचुएशन आएगी तो हम उसको यूज़ करेंगे। तो हमारे घर में जनरली रिजर्व रहता है, पेटियों में रिजर्व रहता है, दस हज़ार पाँच हज़ार अपनी अपनी क्षमता के अनुसार सब कुछ अपने पास में रखते हैं, उसे अपन कहते हैं कोष एक प्रकार से, जो कभी आपात स्थिति में काम आए। तो कोष तो हो गया कि मतलब वो, वो राशि जो हम आपात स्थिति या ऐसी कोई अनफोर्सीन, मतलब ऐसी कोई सिचुएशन आगे आ सकती है, जैसे अभी कोविड आया तो घरों में जैसे दस हज़ार, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार जैसी जैसी जैसा जैसी अपनी आय उस अनुसार सभी ने बचत कर रखी थी, तो उस अनुसार उन्होंने काम किया। किसी के पास कोष था नहीं तो दिक्कतें भी हुई, तो कोष का मतलब तो ये हो गया। दूसरा शब्द है विनिमय। विनिमय का मतलब होता है एक्सचेंज करना, आदान प्रदान करना। जैसे हम विनिमय को सामान्य शब्दों में समझ सकते हैं कि आज वर्तमान में जैसे हम किसी भी दुकान पे जाते हैं, कोई सामग्री खरीदते हैं तो उससे सामान लेते हैं और उसके बदले हम उसको करेंसी देते हैं, ये भी विनिमय हो गया। तो इसके अलावा अगर अपन नेशनल लेवल पे बात करें तो एक देश दूसरे देश से सामग्री खरीदता है, उससे कई सारी चीज़ें हम बेचते हैं, कई सारी चीज़ें खरीदते हैं, आयात निर्यात चलता है, तो वो भी एक प्रकार से क्या होता है, विनिमय होता है। तो आपको पता होगा प्राचीन काल में वस्तु विनिमय होता था। वस्तु विनिमय क्या होता था? वस्तु दे के वस्तु ली जाती थी। फिर जैसे ही करेंसी मॉडल आए, मुद्रा का प्रचलन हुआ, तो उसके बाद में मुद्रा विनिमय प्रणाली जो है वो आपके अस्तित्व में आई। तो विनिमय का मतलब होता है एक प्रकार से लेन देन करना, या यूँ कहिए कि आदान प्रदान करना सामान्य भाषा में। और फिर तीसरी बात है विदेशी विनिमय। विदेशी का शब्द का मतलब यहाँ पे ये है कि वो कोष जो विदेशी मतलब एक्सटर्नल एसेट से संबंधित है, मतलब बाहरी कोष, एक प्रकार से यूँ कहिए कि कौन सी संपत्ति है, बाहरी संपत्तियां। तो अब आप इसको परिभाषा समझिए इसकी कि किसी भी देश के पास में, किसी भी देश के पास में मौजूद वो बाहरी संपत्ति खुद की नहीं, जैसे मैं भारत की बात करूं तो भारत का अपनी मुद्रा है रुपया, तो रुपये की बात नहीं करेंगे, भारत से बाहर की जो भी एसेट्स है, चाहे डॉलर हो, चाहे वो येन हो, चाहे वो पाउंड हो, चाहे वो यूरो हो, चाहे वो रेन एनबी हो, फ्रैंक हो, कोई भी मुद्रा हो, ठीक है ना। तो भारत से बाहर की जो संपत्तियां हैं, मतलब ये हुआ कि भारत का रुपया हम शामिल नहीं करेंगे, हम वो चीज़ शामिल करेंगे जैसे यूएस ट्रेजरी बॉन्ड से हमने कुछ ले लिया, या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से एसडीआर वगैरह, उससे आरटीपी वगैरह हो गया। तो विदेशी का मतलब हो गया बाहरी संपत्तियों से। तो किसी भी देश के पास में वो सारी एक्सटर्नल एसेट्स, वो सारी की सारी बाहरी संपत्तियां जो उस देश के केंद्रीय मौद्रिक प्राधिकरण, केंद्रीय मौद्रिक प्राधिकरण का क्या मतलब होता है, सेंट्रल मॉनिटरी अथॉरिटी कह दो आप। तो सेंट्रल मॉनिटरी अथॉरिटी कौन होता है? हमारे देश की अपन बात करें तो केंद्रीय मौद्रिक प्राधिकरण है आरबीआई। कौन है? आरबीआई। भारत के अंदर मुद्रा का पूरा का पूरा मैनेज करने का काम कौन करता है? आरबीआई करता है। तो किसी भी देश के पास वे बाहरी संपत्तियां जो उसके सेंट्रल मॉनेटरी ऑथराइज्ड के पास होती है और जिसका वो उपयोग आपके विभिन्न प्रकार के लेन देन में करता है, उसे हम क्या कहते हैं? फोरेक्स कहते हैं। तो शॉर्ट में फोरेक्स हो गया, हिंदी में कहें तो आपके विदेशी विनिमय कोष हो गया, और फुल एब्रीवेशन करें इसका इंग्लिश में तो आता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। तो फोरेक्स क्या हो गया, ये बात आपको समझ में आ गई। और भारत में अगर पूछा जाए कि इस फोरेक्स का कस्टोडियन कौन होता है, इस फोरेक्स को रखने का काम कौन करता है, तो भारत में इस फोरेक्स को रखने का काम किसके पास होता है? आरबीआई के पास। तो जनरली क्या है ना, केंद्रीय बैंक जो होता है वही फोरेक्स को रखता है, चाहे आप अमेरिका की बात करो, चाहे आप किसी भी देश की बात करो। ये जो मैंने परिभाषा बताई, ये परिभाषा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने यह परिभाषा दी है कि आपके फॉरेक्स क्या होगा। तो जो मैंने ये परिभाषा दी, ये परिभाषा भारत के दृष्टिकोण से ही नहीं है बल्कि दुनिया के सभी देशों के दृष्टिकोण से है। तो फॉरेक्स की परिभाषा आईएमएफ ने तय कर रखी है और इस परिभाषा के अनुसार किसी भी देश के पास में वो सारी बाहरी संपत्तियाँ जो उस देश के केंद्रीय मौद्रिक प्राधिकरण के पास में रहती है, उसे हम फॉरेक्स कहते हैं। और भारत में ये किसके पास है? आरबीआई के पास। तो सामान्य सवाल अगर पूछा जाए कि भारत में फॉरेक्स का कस्टोडियन कौन है, या भारत में विदेशी विनिमय कोष का संचालक कौन है, नियंत्रणकर्ता कौन है, या किसके अधीन रहता है, तो भारत में किसके पास रहता है? आरबीआई के पास रहता है। तो ये तो हो गया आपके फॉरेक्स की एक प्रकार से परिभाषा। अब अगर बात करें कि भारत के पास ये रिजर्व है कितना, तो अब ये न्यूज़ हो जाती है यहाँ पे महत्वपूर्ण। कौन सी? ये ये खबर जो आप देख पा रहे हैं। देखो इस खबर में स्पष्ट लिखा हुआ है कि इंडियाज फॉरेक्स, भारत का FOREX RESERVE कितना हुआ, लाइफ टाइम हाई, आज तक का सबसे ज्यादा है। और कितना है? 608 American dollar, billion American dollar, ये भारत का फॉरेक्स है वर्तमान का, ये ऑल टाइम हाई है। ठीक है, तो अब बात करते हैं आगे। अब देखिए सबसे पहली चीज ये होगी कि फॉरेक्स क्या था, ये हमने समझ लिया। यहाँ से परीक्षाओं में क्या प्रश्न बनता है, अगर मुख्य परीक्षाएँ हैं तो सवाल बनता है कि फॉरेक्स किसे कहते हैं, आप परिभाषित कीजिए, तो आप आईएमएफ की परिभाषा लिख लो। अगर दूसरा छोटा ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनता है कि फॉरेक्स का कस्टोडियन कौन होता है, आरबीआई होता है, और सभी देश अपना अपना फॉरेक्स रखते हैं, कहाँ रखते हैं, सेंट्रल मॉनेटरी ऑथराइजेशन के पास में रखते हैं। ठीक है, अब अगला पॉइंट क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो इसमें कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं, फॉरेक्स के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, मतलब जो हमारे 608 बिलियन अमेरिकन डॉलर जो हमारे पास है, इसमें कौन-कौन सी कंपोनेंट्स है, कौन-कौन से भाग है टोटल। ये सवाल कैसे बनता है ऑब्जेक्टिव परीक्षा में, तो जब आप मल्टी जो आपके विकल्प वाला जो आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न होते हैं, एमसीक्यू जिसे अपन कहते हैं, वो होता है तो सीधा बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा फॉरेक्स का भाग है या नहीं है। एक सवाल ऐसे आता है। दूसरा ऐसे भी बनता है कि निम्नलिखित में से कौन से आपके सीक्वेंस के अनुसार व्यवस्थित कीजिए कि किसका भाग ज़्यादा है किसका भाग कम है, क्योंकि 608 बिलियन अमेरिकन डॉलर है तो ज़रूरी तो है नहीं सभी में दो दो सौ तो है नहीं, या डेढ़ डेढ़ सौ सभी में है नहीं, सभी का अलग अलग रहता है। तो ऐसी सीक्वेंस भी बन सकती है, सीक्वेंस आगे समझते हैं। तो भारत के ही नहीं बल्कि दुनिया भर के जितने भी फॉरेक्स है उसमें चार कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है फॉरेन करेंसी एसेट्स एफसीए, एक होता है गोल्ड, एक होता है एसडीआर और एक होता है आपके आरटीपी जिसे रिजर्व ट्रेंच पोजीशन कहा जाता है। तो अपन तीनों चारों के बारे में अलग-अलग समझते हैं। बस अभी आप यही ध्यान रखना कि चार टोटल होते हैं कंपोनेंट्स फॉरेक्स के अंदर। ठीक है, सबसे पहले आते हैं अपन एफसीए के बारे में, फॉरेन करेंसी एसेट्स क्या होता है। देखिए जैसे अपन भारत की बात करें तो देखो सबसे पहले करेंसीज, करेंसीज का क्या मतलब हुआ, किसी भी देश के अंदर जो विधिक मुद्रा होती है वो उसे उसकी करेंसी कहलाती है। जैसे भारत की बात करें तो भारतीय रुपया है, अमेरिका की बात करेंगे अमेरिकन डॉलर, ब्रिटेन की बात करेंगे ब्रिटेन का पाउंड। इसके अलावा हम अगर चीन की बात करेंगे तो चीन का रेन हैनबी। तो हर देश की अपनी एक विधिक मुद्रा होती है जिसे अपन करेंसी कहते हैं। तो यहाँ पे करेंसी एक प्रकार की एसेट्स होती है। एसेट्स का मतलब होता है संपत्ति, धन, ठीक है। हमारे पास घर है तो ये हमारी एसेट्स है, हमारे पास गाड़ी है तो हमारा एसेट्स है, हमारे पास जो कुछ है वो हमारा एसेट्स है। तो करेंसी एक प्रकार की एसेट्स होती है। अब बात आती है फॉरेन। फॉरेन का क्या मतलब हुआ? फॉरेन का मतलब हुआ उस देश के अलावा बाहर की जो करेंसी वो उसके लिए फॉरेन करेंसी एसेट्स हो जाएगा। अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत के अलावा देखो भारत की करेंसी तो रुपया है, रुपया को छोड़ दो, इसके अलावा देखो डॉलर को ले लो, इसके अलावा आप पौंड को ले लो, इसके अलावा आप येन को ले लो, इसके अलावा चीन की रेन हैनबी को ले लो, आप कौन सी भी मुद्रा ले लो, ठीक है ना, ये आप यूरो ले लो, ये सारी की सारी मुद्राएं जो भी है ये भारत के लिए क्या है, ये भारत के लिए फॉरेन करेंसी एसेट्स है, एफसीए कहलाती है ये, ठीक है। तो जनरली क्या करते हैं, सभी देश फॉरेन करेंसी एसेट्स रखते हैं, चीन भी रखता है, ब्रिटेन भी रखता है, ऑलमोस्ट सारे देश रखते हैं। अमेरिका थोड़ा कम रखता है। कम क्यों रखता है? क्योंकि फॉरेन करेंसी एसेट्स में सबसे ज़्यादा योगदान है डॉलर का, और डॉलर चूंकि अमेरिका का ही है, अमेरिका खुद ही प्रिंट करता है, इसलिए वो फिर आपके उस में काउंट नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये फॉरेन करेंसी एसेट्स होना चाहिए, और अमेरिका के लिए डॉलर फॉरेन करेंसी एसेट्स नहीं है, वो तो उसका खुद का इंडिविजुअल या यूं कहिए कि इंडिजीनियस करेंसी है, ये देश की करेंसी है। तो अमेरिका का फिर आपके ये FOREX RESERVE बहुत कम है, अमेरिका इक्कीसवें नंबर पे आता है FOREX RESERVE के मामले में, और चीन पहले नंबर पे आता है, ठीक है ना। अब आगे देखिए, तो फॉरेन करेंसी एसेट्स में वो सारी करेंसीज आएगी जो उस देश की नहीं है, बाहर की करेंसी सारी आ जाएगी। भारत के संबंध में ये सारी करेंसीज आ जाती है, इसे हम क्या कहते हैं, एफसीए बोलते हैं। अब आप देखिए यहाँ पे जो अभी आरबीआई की रिपोर्ट आई, देखो आरबीआई इस फोरेक्स के बारे में हर सप्ताह रिपोर्ट जारी करता है, आरबीआई वीकली रिपोर्ट जारी करता है। सवाल ये भी बन सकता है परीक्षा में कि फोरेक्स की रिपोर्ट कौन जारी करता है, आरबीआई करता है। और आरबीआई जो रिपोर्ट जारी करता है वो कब करता है, वो वीकली करता है, मतलब हर सप्ताह आरबीआई रिपोर्ट जारी करके बता देता है कि इस सप्ताह हमारा फोरेक्स जो है उसमें कितना परिवर्तन आया, ठीक है। हर सप्ताह रिपोर्ट आती है, ये परीक्षा में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और ये जानना भी बहुत हमारे लिए ज़रूरी है, ठीक है। अब आगे देखिए, तो हमारी अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत का जितना भी आ, हमारे पास फोरेक्स है 608 अमेरिकन बिलियन डॉलर, उसका मोटे-मोटे तौर पे आप कहिए कि करीबन करीबन नब्बे प्रतिशत, करीबन करीबन नब्बे प्रतिशत सेगमेंट कौन सा है, एफसीए का है। देखिए इस एफसीए का भाग इस पूरे फोरेक्स में से करीबन करीबन कितना है, भारत के संदर्भ में बात करें तो नब्बे परसेंट है, बाकी दस परसेंट ये तीनों मिला के सबसे ज्यादा किसका है, एफसीए का। और अगर मैं आगे इसमें बात करूं एफसीए में भी सबसे ज्यादा किसका है, डॉलर का। एफसीए में भी फॉरेन करेंसी एसेट्स में भी हम डॉलर सबसे ज्यादा रखना पसंद करते हैं। क्यों?
क्योंकि डॉलर एक वैश्विक मुद्रा, ग्लोबल करेंसी है। कैसी है? वैश्विक मुद्रा है। और वैश्विक मुद्रा होने के कारण डॉलर का एक प्रकार से पूरी दुनिया में स्वीकार्य मुद्रा है। आप ईरान से कुछ खरीदो, चाहे ऑस्ट्रेलिया से खरीदो, चाहे जापान से खरीदो, चाहे चाइना से खरीदो, किसी भी देश से खरीदोगे तो आपके डॉलर हर जगह स्वीकार्य है। तो डॉलर को एक प्रकार से ग्लोबल करेंसी माना जाता है। ग्लोबल करेंसी क्या होती है? ग्लोबल करेंसी का मतलब होता है कि सभी देशों में उसको माना जाता है। तो अगर अपन वर्तमान की बात करें तो ग्लोबल करेंसी डॉलर है। डॉलर ही क्यों है? क्योंकि डॉलर बड़ा शक्तिशाली, शक्तिशाली इसलिए है कि अमेरिका के फेडरल बैंक की, फेडरल रिजर्व बैंक जो है उनका, उसकी औकात है कि आप अगर उस जितने भी दुनिया में डॉलर घूम रहे हैं, अगर ये डॉलर सारे अमेरिका की केंद्रीय बैंक के पास चले जाए तो अमेरिका का केंद्रीय बैंक वो डॉलर रख के उसके बदले सोना देने की ताकत रखता है। इसलिए ये ग्लोबल करेंसी है। जैसे अगर अपन चीन की बात करें, अब चीन का मुद्रा है रेन हेनबी, ठीक है, चीनी युवान भी कहते हैं उसे। अब वो रेन हेनबी जो है उस, अब चीन की इतनी औकात है नहीं कि अगर पूरी दुनिया में रेन हेनबी पूरे इकट्ठे कर लिए जाए तो चीन उसके बदले वापस रेन हेनबी लेके गोल्ड या अन्य एसेट्स नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि चीन जब मुद्रा प्रिंट करता है तो उसके सामने ऐसा कोई आनुपातिक रूप से रिजर्व नहीं रखता। जैसे भारत में न्यूनतम आनुपातिक कोष प्रणाली रुपया प्रिंट करने के लिए 200 करोड़ रुपए की संपत्ति रखनी पड़ती है, तब जाके हम नोट प्रिंट कर पाते हैं। अमेरिका में भी यही सिस्टम है। अमेरिका में भी नोट प्रिंट करने के लिए उनको कुछ न कुछ सामने एसेट्स रखनी पड़ती, तब जाके डॉलर प्रिंट होते हैं। तो दुनिया भर का डॉलर अगर अमेरिका वापस आ जाए तो अमेरिका उनको एसेट्स देने का सामर्थ्य रखता है। इस वजह से डॉलर सबसे मजबूत करेंसी है, उसको अपन वैश्विक मुद्रा के रूप में एक प्रकार से जानते हैं। तो अब देखिए, तो कहने का मतलब ये हुआ कि फॉरेन करेंसी एसेट्स में डॉलर का सबसे बड़ा योगदान है। अगर अपन भारत की बात करें तो मैंने बताया जैसा कि, कि पूरे फोरेक्स में 90% योगदान एफसीए का है। क्यों? क्योंकि अब देखिए, अब जैसे जितने भी बाहर के निवेशक हैं, अब मैं अगर बात करूं यहाँ पे कि निवेशक का क्या मतलब हुआ, निवेशक का मतलब ये हुआ कि अमेरिका का कोई उद्योगपति है, अमेरिका का कोई पैसे वाला अमीर व्यक्ति है, और वो अगर भारत में इन्वेस्टमेंट करना चाहे, भारत के शेयर मार्केट में या भारत की इंडस्ट्री में, अगर वो यहाँ इन्वेस्टमेंट करता है तो उस वो डॉलर यहाँ लगाएगा, और वो डॉलर कहाँ पे आएंगे, करेंसी एक्सचेंज होगा आपके आरबीआई में। आरबीआई के पास डॉलर रहेंगे, आरबीआई रुपया मार्केट में जारी कर देता है। इससे क्या होता है, इससे आपके आरबीआई के पास में फॉरेन करेंसी एसेट्स डॉलर के रूप में बढ़ जाती है। तो जितने भी निवेशक हैं, इन निवेशकों से हमारे को डॉलर बढ़ते हैं। इसके अलावा जैसे कोई यूट्यूबर भी है, यूट्यूब पे भी पैसा कमाता है तो वो भी आपके इस एफसीए में बढ़ाने में योगदान देता है। इसके अलावा भारत के जितने भी बाहर लोग बैठे हैं वो कमा के जब वापस भारत भेजते हैं, जिसे रेमिटेंस बोलते हैं, ये जो रेमिटेंस होता है, इस रेमिटेंस से भी आपके क्या होता है, धन प्रेषण जिसे अपन कह सकते हैं। इससे क्या होता है, अब दुनिया भर में हमारा कोई भाई अगर अमेरिका बैठा है, वहाँ वो पैसे कमा रहा है, तो वहाँ से जो डॉलर भारत आएँगे तो ये भी हमारी इस एफसी फॉरेन करेंसी एसेट्स को बढ़ाता है। इसके अलावा जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, तो चीज़ें बेचते हैं, इस एक्सपोर्ट से भी जो हमें डॉलर मिलते हैं, ये भी हमारा फॉरेन करेंसी एसेट्स को बढ़ाते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके एफसीए को बढ़ाती है। तो फॉरेन एक्स करेंसी एसेट्स जो है, एफसीए जो है, ये सबसे बड़ा कंपोनेंट है। अगर सिक्वेंशियल प्रश्न आए तो एफसीए फॉरेक्स का सबसे बड़ा कंपोनेंट है, विदेशी मुद्रा सबसे अधिक है। अगर मैं अमेरिका की बात करूं तो अमेरिका का ये एफसी कमजोर है। कमजोर क्यों है? क्योंकि अमेरिका के लिए डॉलर फॉरेन करेंसी नहीं है, अमेरिका की डॉलर इंडिजीनियस करेंसी है, खुद की मुद्रा है, तो फिर ये बाहर हो जाता है। तो अब भारत देखिए चौथे नंबर पे FOREX RESERVE में और अमेरिका इक्कीसवें नंबर पे चला जाता है। क्यों? क्योंकि वो ये चीज़ें नहीं रखता। तो ये बात हो गई एफसीए की। अब देखिए दूसरा जो पोर्शन है वो है आपके गोल्ड, सोना। जो आरबीआई, अब सोने को भी हमारे फोरेक्स में रखा जाता है। सोना कौन सा सोना, हमारे घर पे पड़ा वो सोना नहीं, जो आरबीआई के पास में रिजर्व है, आरबीआई के पास में जो है वो सोना माना जाएगा जो केंद्रीय बैंक के पास है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि जो सोना हमारे घर पे पड़ा है या भारतीय जनता के द्वारा, हाँ वो नहीं, सोना वही माना जाएगा जो आरबीआई के पास में रिजर्व है। गोल्ड रिजर्व, देखो गोल्ड रिजर्व की अगर अपन बात करें तो इसका बहुत ज़्यादा योगदान नहीं है। जैसे मैं अगर यहाँ पे आऊँ तो ये तालिका देखिए आप, इस तालिका से आप समझ सकते हो। तो टोटल 608 बिलियन में से पाँच सौ तिरसठ, फाइव सिक्स थ्री बिलियन क्या है, फॉरेन करेंसी एसेट्स, तो 90% के आसपास हो गया। अगर अपन गोल्ड की बात करेंगे तो गोल्ड है आपके 38 बिलियन डॉलर, 38 बिलियन डॉलर के आसपास हो जाता है आपके गोल्ड। तो अब आप समझ सकते हैं कि फॉरेन करेंसी एसेट्स के बाद में 38 बिलियन कौन हो जाता है, गोल्ड, और आपके करीबन करीबन, आ, ये, आ, एक बिलियन के आसपास हो जाएगा एस डी आर और 5 बिलियन हो जाएँगे करीबन आपके आर टी पी। तो पाँच एक छः और चौवालीस और ये कुल मिला के हो गया इतना, आ, कितना 608 हो गया। ठीक है, ये मोटे मोटे आंकड़े। तो अब आप देखिए तो एफसीए के बाद में दूसरा स्थान किसका है, गोल्ड का। जो हमारे पास 608 अमेरिकन बिलियन डॉलर का जो फॉरेक्स है उसमें से दूसरा नंबर किसका लगता है, गोल्ड का लगता है। देखिए गोल्ड ज़्यादा होना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि गोल्ड एक ऐसी धातु है जो प्राचीन काल से भी काम एक प्रकार से संपत्ति के रूप में, एक विश्वसनीय संपत्ति के रूप में आई और वर्तमान में भी है और उम्मीद है कि आगे भी रहेगी। तो अब देखिए गोल्ड, गोल्ड की अगर अपन बात करें तो आरबीआई के पास में थोड़ा सा मामला गड़बड़ है। जो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल है उसकी रिपोर्ट आई थी फरवरी के अंदर।
वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल, उस अगर रिपोर्ट के ऊपर अपन ध्यान दें तो अपन ये पाते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा गोल्ड होल्डिंग, सोने का सबसे ज़्यादा स्टॉक है अमेरिका के पास। देखिए कितना समझदार देश है कि वो पेपर करेंसी पे इतना विश्वास नहीं करता जितना वो गोल्ड पे करता है। अगर अपन अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के पास करीबन करीबन इक्यासी सौ तैंतीस मैट्रिक टन गोल्ड है, इतना मैट्रिक टन गोल्ड है। और अमेरिका का जो कुल फॉरेक्स है, जो अमेरिका का कुल विदेशी विनिमय कोष है, उस विदेशी विनिमय कोष का करीबन करीबन ये आपके 79% के आसपास है। तो अब आप समझिए कि अमेरिका का कुल फॉरेक्स जो है उसका करीबन करीबन 79 मतलब 80% गोल्ड है। अब इस एंगल में अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत के पास में कुल गोल्ड है छह सौ छिहत्तर पॉइंट सिक्स मीट्रिक टन। अब देखिए छह सौ छिहत्तर पॉइंट सिक्स मैट्रिक टन जो कि कुल फॉरेक्स का कितना परसेंट शेयर करता है, महज सात परसेंट, क्योंकि भारत के फॉरेक्स में मैक्सिमम योगदान नब्बे परसेंट के आसपास किसका है, एफसीए का। और अमेरिका के फॉरेक्स में मैक्सिमम योगदान किसका है, गोल्ड का। न केवल अमेरिका बल्कि जर्मनी, इटली है ना, चाइना, रशिया, ये सब भारत से आगे। भारत का स्थान लगता है इस मामले में नौवां। तो अगर अपन गो, गोल्ड होल्डिंग की बात करेंगे तो भारत नौवें स्थान पे है, अमेरिका पहले स्थान पे है। और चीन की बात करेंगे तो चीन छठे स्थान पे है। चीन में भी गोल्ड होल्डिंग काफी ठीक है, लेकिन अमेरिका जितनी नहीं। अब भारत का प्रयास ये है कि कम से कम गोल्ड होल्डिंग के मामले में भारत भी टॉप फाइव कंट्रीज में आए। तो अभी तक गोल्ड होल्डिंग में भारत का नंबर है नौवां। तो सोने के मामले में हम हमारा हमारा फॉरेक्स जो है वो मजबूत हुआ है सिर्फ और सिर्फ फॉरेन करेंसी एसेट्स के कारण। और वो फॉरेन करेंसी एसेट्स हमारे पास ज़्यादा क्यों है? क्योंकि भारत एक उभरता हुआ देश है और जब इमर्जिंग इकोनॉमी होती है तो बड़े देश जितने भी हैं, विकसित देश जितने भी हैं, वो इमर्जिंग इकोनॉमी में अपना इन्वेस्टमेंट करने पर ध्यान देते, क्योंकि उनको प्रॉफिट ज़्यादा होता है। क्योंकि अगर भारत की बात करेंगे ना तो यहाँ पे भविष्य दिखता है विकसित देशों को, इसलिए उन देशों के जितने भी इन्वेस्टर हैं वो सारे के सारे अपना पैसा भारत, चीन जैसे इन देशों में लगाते हैं, जितनी भी इमर्जिंग कंट्री है यहाँ लगाते हैं। तो उन देशों से हमारे को करेंसी बहुत प्राप्त होती है, इस वजह से हमारा फॉरेक्स बढ़ रहा है, इस वजह से बढ़ रहा है, न कि सोने की वजह से। ठीक है, तो अमेरिका और भारत का मामला कुछ इस हिसाब से चला। अब आप आगे देखिए, ये सोने की ज़रूरत कहाँ पड़ती है। देखो सोने की ज़रूरत कहाँ पड़ती है, आप ये एक सामान्य एग्जाम्पल से समझना कि 1991 में, जनवरी उन्नीस की मैं बात कर रहा हूँ तो जनवरी इक्यानवे के अंदर हमारे पास जो Foreign Exchange Reserve था वो महज 1.2 अमेरिकन बिलियन डॉलर ही था, जो आज 608 अमेरिकन बिलियन डॉलर है। वो पहले जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारे पास 1.2 बिलियन डॉलर ही था, जो कि हमारे बिल भरने के लिए महज दो से तीन सप्ताह तक ही काम कर सकता था। बिल भरने का क्या मतलब है? हम जब दुनिया से वस्तुएं खरीदते हैं, दुनिया से वस्तुएं खरीदते हैं तो उनको पेमेंट करना पड़ता है डॉलर से, क्योंकि सीधी सी बात है वहां रुपया तो चलता नहीं है। अब जब हम डॉलर से पेमेंट करते हैं तो हमारे पास फोरेक्स से पेमेंट होता है। अब फोरेक्स हमारे पास 1.2 बिलियन डॉलर ही था और ये कितने पेमेंट कर सकता था? पूरे भारत की जितनी भी निर्यात हो रहे हैं, सॉरी आयात जितने भी हो रहे हैं, इन सारे आयातों का महज दो या तीन सप्ताह का ही बिल भर सकते थे, इससे ज्यादा हमारे पास कुछ था ही नहीं। फिर इस कोटे को पूरा करने के लिए हमने सभी देशों से कहा, किसी भी देश ने नहीं दिए पैसे हमें उधार। क्यों? क्योंकि मूडी जैसी जो रेटिंग एजेंसीज है, इन्होंने भारत की रेटिंग गिरा दी थी। रेटिंग गिराने का मतलब होता है कि ये देश वापस भुगतान करने में समर्थ नहीं है। रेटिंग ये तय करती है कि किस देश की साहूकारिता कैसी है। अब रेटिंग गिर गई तो दूसरे देशों ने तो हाथ निकाल दिए। तब हम गए आईएमएफ के पास में। आईएमएफ क्या करता है कि फिजिकल फिजिकल स्टेबिलिटी, राजकोषीय स्थायित्व के लिए लोन देता है और उसके लिए हमें कुछ न कुछ गिरवी रखना पड़ता है। तब उन्नीस सौ इक्यानवे मई के आसपास हमने 67 टन हमारे पास गोल्ड रिजर्व था। आज कितना है? छह सौ छिहत्तर मीट्रिक टन है। वो उस समय 67 टन ही था आरबीआई के पास गोल्ड रिजर्व। हमने इस sixty सन, sixty seven ton gold reserve को एयरलिफ्ट किया, हवाई जहाज में चढ़ाया और इसको गिरवी रखा, जिसमें से 47 टन तो गया था बैंक ऑफ इंग्लैंड में और 20 टन जो था वो गया था हमारे स्विट्जरलैंड के बैंक के अंदर, और वहां से हमने 600 मिलियन डॉलर लिए थे। और हमारे से जो कुछ पैसे मिले, आईएमएफ से कुछ जो एसडीआर मिली, कुछ जो सहायता मिली, आईएमएफ क्या करता है, अपनी शर्तों पे लोन देता है। अब आईएमएफ से हमने पैसे तो ले लिए गिरवी रखकर, और साथ-साथ में आईएमएफ ने बहुत सारी रेस्ट्रिक्शंस डाल दी, बहुत सारी कंडीशंस डाल दी, और भारत सरकार को, आपको पता होगा कि भारत सरकार को क्या करना पड़ा था। भारत सरकार को आईएमएफ से लोन के बाद में उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण, जिसे अपन एलपीजी सुधार कहते हैं, वो पॉलिसीज लानी पड़ी थी। वो करने के बाद जाके हमने एक प्रकार से 1.2 बिलियन डॉलर से 608 अमेरिकन बिलियन डॉलर की यात्रा तय की। पिछले 30 सालों की बात है ये। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में जब हमने गोल्ड जब गिरवी रखा, उस समय चंद्रशेखर प्रधानमंत्री तो बजट तक पास नहीं कर पाए थे और गोल्ड गिरवी रखा, नेशनल सेंटिमेंट्स हर्ट हुए थे लोगों के और सरकार गिर गई थी चंद्रशेखर की। फिर पीवी नरसिंह राव प्रधानमंत्री बनते हैं, उन्होंने मनमोहन सिंह को वित्त मंत्री बनाया और उसके बाद ये पूरी प्रोसेस हुई। आईएमएफ से हमने उधार लिए, 67 टन गोल्ड है वो गिरवी रखा हमने, और यहाँ पे एक वाकया भी हुआ था कि रेलवे जो गोल्ड आरबीआई से रेलवे स्टेशन सॉरी एयरपोर्ट पर ले गए तो बीच में गाड़ी का टायर भी पंचर हो गया था, वहाँ भी स्थितियाँ ख़राब हुई थी। तो उसके बाद में धीरे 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 91 के बाद हमने एलपीजी सुधार किए और फिर अर्थव्यवस्था को खोल दिया। उन्नीस सौ इक्यानवे में ये स्थिति इसलिए आई थी कि एक तो गल्फ संकट आया था, गल्फ संकट में मैं कभी अल-, अलग वीडियो बनाऊंगा, और उन्नीस सौ इक्यानवे की आर्थिक जो मंदी, अ, सॉरी जो ये क्राइसिस आया था उसके बारे में भी एक अलग वीडियो बना के पूरी क्राइसिस समझाऊंगा कि उन्नीस सौ इक्यानवे में एक्चुअल में हुआ क्या था। तो उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले हमारे पास लाइसेंस राज था और उसके चक्कर में ये सारा कुछ हुआ था, उसके बारे में कभी अलग वीडियो से बात करेंगे, अभी इतना ही समझना। तो गोल्ड कोई ऐसी अनस-, एक प्रकार से फोर्सिन जो स्थितियां होती है जो हमने कभी एज्यूम ही नहीं की, ऐसी स्थितियां अचानक से आ जाती है, तो देश के पास अगर गोल्ड रिजर्व होता है तो वो गोल्ड रिजर्व उसको संकट में निकाल सकता है। एक यूं समझ लीजिए कि एक घर के अंदर जब कभी आर्थिक संकट आ जाए तो हम भी, हमारे पास भी जब कोई गोल्ड होता है तो हम उसको बैंक में या किसी को गिरवी रख के कुछ काम निकाल लेते हैं। तो गोल्ड एक प्रकार की एसेट्स होती है, तो गोल्ड इस काम आ सकता है। अब आप समझ गए होंगे कि गोल्ड कितना काम कर सकता है, ठीक है ना। तो इसलिए गोल्ड होना बहुत ज़रूरी है। भारत के पास अभी छह सौ छिहत्तर मीट्रिक टन है, अमेरिका के पास आठ हज़ार एक सौ तैंतीस मीट्रिक टन है, और यूँ कहिए कि इस मामले में आज भी हम दुनिया के नौवें नंबर पे हैं, फिर भी ठीक स्थिति है और स्थिति है वो सुधर रही है। तो गोल्ड के मामले में हम आ जाते हैं दुनिया में नौवें स्थान पे। लेकिन अगर अपन बात करेंगे कि टोटल फोरेक्स में गोल्ड का योगदान कितना है, भारत के अंदर अभी सात परसेंट है, एफसीए का योगदान करीबन नब्बे परसेंट है यहाँ पे, ठीक है। तो ये गोल्ड की बात थी। तो और गोल्ड जो आरबीआई के पास है, ये अब सब कुछ देख रहे हैं आप, ये सारा का सारा गोल्ड जो है, ये आगे किसी वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि आर्थिक संकट और गल्फ वार, ये दोनों चीज़ें मैं आपको भविष्य में आगे वीडियो लाऊंगा तब समझाऊंगा। तीसरा जो कंटेंट, अ, कंपोनेंट्स आता है वो आता है स्पेशल ड्राइंग राइट्स, विशेष आहरण अधिकार, ठीक है, विशेष आहरण अधिकार। विद्यार्थियों ऐसा है कि अगर इस पूरे मैं, अ, लेसन की बात करूं तो यहाँ पे टोटल चार वीडियो बढ़िया बन सकते हैं जो आपके समझने लायक है। एक वीडियो बन सकता है एसडीआर और आरटीपी का, एक वीडियो ये बनेगा, एक खाड़ी संकट और एक आपके बनेगा उन्नीस सौ इक्यानवे का आर्थिक संकट जो आया था वो। ये तीनों वीडियो मैं एक एक सप्ताह बाद में डेफिनेटली लाऊंगा और आपका इससे नॉलेज एनरिच होने वाला है, ठीक है। विशेष आहरण अधिकार, इसकी मैं संक्षिप्त जानकारी दे देता हूं क्योंकि इसका डिटेल में मुझे पूरा अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा और मैंने कहा तीन वीडियो मैं लाऊंगा बाद में। विशेष आहरण अधिकार है क्या? पहली चीज़ तो ये कि इसकी व्यवस्था 1969 से की, आ, की, आ, की जा रही है। यह इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है, उसका एक प्रकार से अधिकार है। देखिए ये है क्या? ये एक मुद्रा नहीं है, पहली चीज़ तो ध्यान रखना, यह मुद्रा नहीं है, यह मुद्रा नहीं है, ये मुद्रा नहीं है बल्कि क्या है, यह एक प्रकार से यूँ कहिए कि एक भुगतान का माध्यम है। ठीक है, क्या है? भुगतान का माध्यम। आप इसको यूँ समझिए कि किसी भी देश को जब आईएमएफ से ऋण चाहिए होता है, मैंने 1991 की जो आपसे बात की कि हमने 67 टन गोल्ड गिरवी रखकर आईएमएफ से राजकोषीय स्थायित्व है, तो जब बैलेंस ऑफ पेमेंट संकट आ जाता है, जैसे बीओपी क्राइसिस बोलते हैं, भुगतान संतुलन का संकट बोलते हैं। भुगतान संतुलन के संकट को अगर मैं एक लाइन में कहूँ तो ऐसी स्थिति होती है कि हमारे चालू खाता घाटा जो वो भी बढ़ जाता है, राजकोषीय घाटा भी बढ़ जाता है, और हमने जो कुछ उधार ले रखे हैं वो वापस चुकाने की स्थिति में हम नहीं होते हैं, उसे हम कहते हैं बीओपी, बैलेंस ऑफ पेमेंट संकट बोलते हैं। तो जब भी बीओपी जैसी स्थिति आती है, जब राजकोष घाटे में चला जाता है, चालू खाते घाटे में चले जाते हैं, ये जब चीजें आ जाती है तो फिर हम किसके पास जाते हैं लोन लेने के लिए? हम जाते हैं आईएमएफ के पास, और कोई हमें लोन नहीं देता। वैसे वर्ल्ड बैंक है, लेकिन वर्ल्ड बैंक केवल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए ऋण देता है, फिजल डिफिसिट के लिए ऋण नहीं देता। देश की अगर अराजकोषीय और ये मामला अगर गड़बड़ हो जाता है, बीओपी क्राइसिस आ जाता है, तो आपके वर्ल्ड बैंक लोन नहीं देता, फिर हमारे को आईएमएफ से ही लोन लेना पड़ता है, दूसरे देश भी नहीं देते क्योंकि हमारी रेटिंग गिरी हुई है। तो ऐसी स्थिति में हम आईएमएफ के पास जाते हैं। आईएमएफ दो चीजें करवाता है। सबसे पहले तो ये कि बहुत सारी कुछ न कुछ चीज आपको गिरवी रखनी पड़ेगी, जैसे हमने सोना गिरवी रखा, गिरवी रखने के बाद ये अपनी शर्तें डालता है, शर्तें डालता है आईएमएफ। शर्तें डालने का क्या मतलब है, जैसे मैं आपको नेपाल नहीं भूटान का एग्जाम्पल देता हूँ। भूटान को आईएमएफ ने लोन दिया और उसके बदले कहा कि आप वहां पे राजतंत्र की बजाय लोकतंत्र स्थापित करो। हाँ, भूटान ही था मेरे हिसाब से या, या नेपाल था, इन दोनों में से कोई एक देश था। तो इस तरह से इन्होंने उस संप्रभुता में हस्तक्षेप किया। देश दुनिया में इसकी इस बात की आलोचना भी होती है कि आईएमएफ किसी भी देश की संप्रभुता में इस तरह से इंटरफेस नहीं कर सकता। तो आईएमएफ शर्तें भी डलवाता है। भारत सरकार ने गिरवी रखा था 67 टन सोना और शर्तें कौन सी मंजूर करी थी? एलपीजी सुधारों की, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। ये तीनों जो चीजें हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के बाद, ये तीनों हमने आईएमएफ से मजबूर होकर की थी, तभी इसी शर्तों पर उन्होंने हमें लोन दिया था। तब हम जब आईएमएफ से ऋण लेते हैं तो वो ऋण हमें किसी मुद्रा में नहीं मिलता, बल्कि हमें मिलता है एसडीआर के रूप में, विशेष आहरण अधिकार के रूप में लोन मिलता है। ये भुगतान का एक माध्यम है। अब देखिए, अब इस एसडीआर की रेट कैसे तय होती है? एसडीआर की रेट तय होती है कई सारे एक बास्केट से।
एक मॉनेटरी बास्केट बना हुआ है, टोकरी बनी हुई है। इस बास्केट में एक तो डॉलर है, अब डॉलर के अलावा इसमें यूरो है, यूरो के अलावा इसमें आपके चीन की मुद्रा रेन है, रेन हैन भी है, ठीक है। इसके अलावा अगर अपन देखें तो येन और पाउंड है। और ख़ास बात क्या है, इन सभी का एवरेज लिया जाता है एसडीआर की रेट तय करने में, कीमत तय करने में। एवरेज भी नहीं कहेंगे, इसका फिक्स परसेंटेज है। जैसे डॉलर का लिया जाता है इकतालीस पॉइंट ऐसा कुछ परसेंटेज है। जब यूरो की बात आती है तो करीबन 30 परसेंट वैल्यू यूरो की ली जाती है, करीबन 10 परसेंट वैल्यू रैन एनबी की ली जाती है। इस टाइप से सभी की वैल्यू परसेंटेज फिक्स किए हुए उसके बेस पे एसडीआर की रेट तय होती है, वैल्यू तय होती है। और फिर जैसे मान लो कि एक एसडीआर की वैल्यू 25 डॉलर हो गई, तो फिर आप मान लो कि अपने को 100 डॉलर लेने हैं इससे आईएमएफ से, तो हमें चार एसडीआर आवंटित हो गए, चार एसडीआर का एक अधिकार प्राप्त होगा। हाँ, डिटेल में मैं एसडीआर को और आरटीपी को अलग से समझाऊंगा। अभी आप इतना समझ लीजिए कि आईएमएफ से हम जो भी लोन लेते हैं वो हमें एसडीआर के रूप में प्राप्त होता है। और एसडीआर की वैल्यू ऐसे तय होती है। एसडीआर एक मुद्रा नहीं है, बस भुगतान का एक माध्यम, इसे पेपर मनी भी बोलते हैं। पेपर मनी बोलते हैं भले ही है, गोल्ड पेपर भी बोलते हैं, लेकिन ये मनी है नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ एक भुगतान का अधिकार है, इससे ज़्यादा ये कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये तो हो गया एसडीआर। अगर अपन भारत के इस इसकी बात करेंगे तो एसडीआर का चौथा नंबर आ जाता है, सबसे कम हमारे पास एसडीआर ही है, ठीक है। उसके बाद में कौन सा कंपोनेंट्स आता है, आरटीपी, रिजर्व ट्रांसपोजिशन जैसे बोलते हैं। इसको अगर मैं बहुत ही शॉर्ट में समझाऊं, इसकी टेक्निकल भाषा में मैं नहीं जा रहा हूं, मैं बहुत ही सामान्य शब्दों में समझा रहा हूं, और फिर जब नेक्स्ट वीडियो आएगा तब इसमें मैं आरटीपी और एसडीआर को अलग से समझा दूंगा। सामान्य भाषा में समझिए कि आईएमएफ के पास पैसे कहाँ से आते हैं। आईएमएफ खुद का तो कोई टैक्सेशन सिस्टम नहीं है, कोई गवर्नमेंट नहीं है। आईएमएफ के पास अब हर जितने भी इसके सदस्य देश हैं, हर देश का एक निर्धारित कोटा होता है, फिक्स कोटा होता है हर देश का। अब हर देश का निर्धारित कोटा होता है और उस देश को, जिस देश का जितना कोटा तय किया गया है उस कोटे के मुताबिक आईएमएफ में उस देश को अपना योगदान देना पड़ता है, ठीक है, कोटे के मुताबिक योगदान देना पड़ता है। अब आगे क्या होगा, मुताबिक योगदान, योगदान देना होता है, ठीक है, सॉरी, योगदान देना होता है। अब देखिए, जैसे मान लेते हैं कि भारत का कोटा मान लेते हैं सौ डॉलर। अब जैसे आईएमएफ में भारत का कोटा एक प्रकार से सौ डॉलर मान लिया, तो कोटा सौ डॉलर तय हो गया, तो मतलब भारत को योगदान कितना देना है, सौ डॉलर का योगदान देना है। अब इस योगदान में से, इस योगदान में से जैसे मान लो सौ डॉलर का योगदान, इस योगदान में से एक निश्चित भाग, एक निर्धारित भाग, एक निर्धारित भाग वो संबंधित देश, जैसे भारत ही है, ये संबंधित देश बिना किसी शुल्क के या बिना किसी टैक्सेस के वो खर्च कर सकता है, वो उपयोग में ले सकता है, संबंधित देश उपयोग में ले सकता है, ठीक है, उपयोग में ले सकता है। अब देखिए मैं इसको एग्जाम्पल से समझाता हूँ। अब भारत का मान लेते हैं कि कोटा है 100 बिलियन डॉलर, 100 डॉलर। अब इस 100 डॉलर में भारत को योगदान भी 100 डॉलर देना है। मान लेते हैं कि एक निर्धारित भाग, मान लेते हैं 25% के आसपास। अब मान लेते हैं 25% एक निर्धारित भाग, मतलब 100 का 25% मतलब 25, ये 25 रुपए जो है वो संबंधित देश उपयोग में ले सकता है। मतलब मान लेते हैं कि भारत का योगदान 100 रुपए, तो भारत इसमें से 25 रुपए योगदान आ, अपने आप ही उपयोग ले सकता है। इसके लिए उसको आईएमएफ की न तो कोई अनुमति लेनी होती है, न आईएमएफ को इसके बदले कोई शुल्क देने पड़ते हैं, तो ये 25 रुपए यूज ले सकता है। इस कोटे को हम कहते हैं आरटीपी, रिजर्व ट्रेंच पोजीशन बोलते हैं। तो आरटीपी क्या हो गया, आप कह सकते हो कि हर देश का अपना निर्धारित कोटा होता है, उस कोटे के मुताबिक वो योगदान देता है और उसमें से एक निर्धारित भाग जो वो बिना किसी अनुमति के खर्च कर सकता है उसे अपन आरटीपी कहते हैं। अगर अपन उसको शॉर्ट सामान्य भाषा में कहें तो difference between IMF holding of the country's currency and IMF designated quota, ठीक है ना। तो जो होल्डिंग करेंसी है और जो डेजिग्नेटेड कोटा है, इस दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उसको ही हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं आरटीपी, ठीक है। आप इसको सामान्य भाषा में इतना ये याद कर लेना, ये काफ़ी है, ठीक है। तो ये आरटीपी हो गया, इसका अलग से अपन एक का वीडियो और बना देंगे, ठीक है। अब ये सिक्वेंशियल प्रश्न आता है कि भारत का जो फॉरेक्स है उसमें किसका कितना योगदान है, तो टॉप नंबर पे कौन आ जाएगा, फॉरेन करेंसी एसेट्स, और फॉरेन करेंसी एसेट्स में भी सबसे ज़्यादा कौन है, डॉलर है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ पाँच सौ तिरसठ बिलियन डॉलर, या अगर मिलियन डॉलर कहेंगे तो ये मिलियन डॉलर कहेंगे तो ये पाँच तिरसठ चार सौ सत्तावन मिलियन डॉलर, बिलियन करेंगे, ये आंकड़े चूंकि मिलियन में है तो हम इसको बिलियन में कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा योगदान किसका है, फॉरेन करेंसी एसेट्स का। दूसरे नंबर पे आ जाएगा कौन, गोल्ड आ जाएगा। तीसरे नंबर पे कौन है, आरटीपी, और चौथे नंबर पे कौन है, एसडीआर, ठीक है। तो इस प्रकार से ये है भारत के जो फोरेक्स है उसका सीक्वेंस और भारत के फोरेक्स के ये चारों कंपोनेंट्स। अब बात आती है अगर दुनिया के अन्य देशों की मैं बात करूं कि किस देश के क्या हाल है वर्तमान में, किस देश के पास कितना एसेट्स है, तो अब आप देख पा रहे होंगे कि अगर चाइना की बात करें तो तैंतीस सौ बासठ billion dollar, billion American dollar है। जापान के पास तेरह सौ अठहत्तर है, स्विट्जरलैंड के पास एक हज़ार सत्तर है और इंडिया के पास 608 है और रसिया के पास 604 है। मतलब ये हुआ कि दुनिया की अगर अपन बात करें तो भारत किस स्थान पे है वर्तमान में, चौथे स्थान पे है। पहले पांचवें स्थान पे था और रूस को 4 बिलियन डॉलर पीछे छोड़ के चार जून के बाद अभी 11 जून के जब ये डेटा आए तो उस समय भारत चौथे स्थान पे आ गया। अब देखिए, भारत स्विट्जरलैंड के बहुत पास में है, ये एक ट्रिलियन के क्लब में जस्ट ही आने वाला है और आने वाले एक दो साल के अंदर पॉसिबल है कि 608 से ये 1070 मतलब एक ट्रिलियन के भी क्लब में आ जाएगा। देखिए, हमारी यात्रा शुरू हुई उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर, हमारे जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारी हालत थी, अगर इन्हीं दिनों की मैं बात करूं मई जून की, तो उस समय हमारे पास मुश्किल से तीन बिलियन डॉलर थे, तीन बिलियन अमेरिकन डॉलर थे और तीन बिलियन अमेरिकन डॉलर से 608 बिलियन अमेरिकन डॉलर की यात्रा तय की पिछले तीस सालों के अंदर, तो 608 बिलियन डॉलर है। अब देखिए, जल्द ही हम एक दो साल के अंदर ट्रिलियन क्लब में भी आ जाएंगे। तो अब देखिए, अगर मैं चाइना की बात करें हम, तो चाइना का मामला भारत से पाँच गुना ज़्यादा है, भारत की जीडीपी के, आ, के लगभग उससे भी आ, ये चाइना का मामला ज़्यादा है, ठीक है, स्विट्जरलैंड के बहुत करीब है। तो इन देशों का इस हिसाब से ही रहता है। तो आपको इतना याद रखना। अगर मैं अमेरिका की बात करूं तो यूएसए की हालत ये है कि यूएसए का इक्कीसवां नंबर है। क्यों? क्योंकि यूएसए के अंदर फॉरेन करेंसी एसेट्स का तो कुछ इश्यू है नहीं, वो रखते नहीं है, क्योंकि उनको डॉलर तो खुद का है और बाहर वाली करेंसी का कोई वैल्यू नहीं वहाँ पे। तो अब पीछे बचा केवल गोल्ड करेंसी, एसडीआर है तो वो उतना लेते नहीं है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, अमेरिका की बात करें तो वो गोल्ड होल्डिंग है उनके पास में, और इस हिसाब से वो दुनिया इक्कीसवां FOREX RESERVE उसके पास में है, वो टॉप पे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि फॉरेन करेंसी शामिल होनी चाहिए, डॉलर हर देश का इसमें सबसे ज़्यादा सभी के डॉलर ही है, अमेरिका खुद का डॉलर है तो इससे बाहर हो जाता, तो अमेरिका टॉप लिस्ट में नहीं आता, ठीक है। ये तो थी कंट्रीज के हिसाब से फोरेक्स किसके पास कितना है। और अब सबसे लास्ट में बात आएगी कि इस पूरे फोरेक्स के फायदे क्या है, एडवांटेज क्या है, ये हमें समझना है। पहली, सबसे पहला एडवांटेज, अगर आपके पास फोरेक्स मजबूत है तो आप दूसरे देशों को भी लोन दे सकते हैं, आपको उधार भटकने की ज़रूरत नहीं। मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे पाकिस्तान, पाकिस्तान के पास फोरेक्स नाम मात्र का है, इस वजह से क्या होता है, कभी उनको बिल भरने के लिए चीन के पास उधार लेने जाना पड़ता है, कभी उनको किसी दूसरे देश से उधार मांगना पड़ता है, कभी अरब कंट्रीज से मांगना पड़ता है। ऐसे मांगते फिरते हैं अगर आपके पास फोरेक्स नहीं है तो। क्यों? क्योंकि आप दूसरी दुनिया देशों से जो सामान खरीदते हो उसको बिल कैसे करोगे। अगर आपका फोरेक्स मजबूत है तो आपको किसी भी देश से कुछ भी मांगना नहीं पड़ेगा। अभी का कुछ थोड़े दिन पहले का एक एग्जाम्पल है, श्रीलंका। श्रीलंका का फोरेक्स भी गया गुजरा फोरेक्स है। श्रीलंका को बांग्लादेश से उधार लेने पड़े, बांग्लादेश ने अपने फोरेक्स से बाकायदा चीन, श्रीलंका को उधार दिए। श्रीलंका की हालत भी पाकिस्तान जैसी है। फिर, फिर श्रीलंका को चीन से उधार लेने पड़ते हैं, श्रीलंका को कई देशों से लेने पड़ते हैं। फिर आपको हम्बनटोटा जैसे कई द्वीप चीन ने ले लिए।
तो कहने का मतलब ये होता है कि फोरेक्स जब आपका मजबूत होता है तो आपको किसी देश के पास उधार लेने की आवश्यकता नहीं होती। हमारी स्थिति जब उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी, वही श्रीलंका पाकिस्तान जैसी स्थिति थी, हम दर दर भटके थे, किसी ने एक रुपया उधार नहीं दिया। लास्ट में आईएमएफ से लिया तो भी हमारे देश का जितना गोल्ड रिजर्व था सारा का सारा गिरवी रखने के बाद जाके वो लोन मिला था, वो भी कई सारी शर्तों पर सिग्नेचर करने के बाद मिला था। तो जब फोरेक्स मजबूत होता है तो एक प्रकार से इकोनॉमिक वेल बीइंग मानी जाती है, इकोनॉमिक स्वस्थ माना जाता है कि आपको किसी से भी उधार लेने की ज़रूरत नहीं है, उधार लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आप यूँ समझिए कि अभी अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत के पास में अभी 608 American billion American dollar reserve है और ये रिजर्व 16 महीने तक का बिल भर सकता है। हम आज वर्तमान के अंदर जितना कुछ एक प्रकार से इंपोर्ट करते हैं, जितना दुनिया से खरीदते हैं, हमारा एक रुपया भी अगर हम अब सब आना बंद हो जाए, पूरी मार्केट बंद हो जाए, तो भी हम 16 महीने तक का बिल पेमेंट कर सकते हैं। और ये स्थिति उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर थी, महज दो या तीन सप्ताह की, मतलब एक महीने का मैटर नहीं था पूरा, और आज हम 16 माह का कर सकते हैं। फिर भी अभी, अभी इन दिनों जब रिपोर्ट आई थी, आरबीआई की एक पैनल की रिपोर्ट थी, उसमें कहा था कि अभी भी भारत को और अच्छा करने की आवश्यकता है, इस 16 माह को बढ़ा के और 2-3 साल तक करने की स्थिति, क्योंकि मार्केट के अंदर, इंटरनेशनल मार्केट में कभी भी अप्स डाउन आ सकते हैं, कोई जियोपॉलिटिकल स्थितियां हो सकती है, इसके अलावा बहुत सारी सडन पॉलिसी चेंजेस हो जाते हैं, कई बार दूसरे देश अपनी नीतियों में बदलाव कर लेते हैं, तब ऐसी स्थितियां आ जाती है कि हमारी हालत बहुत ख़राब हो जाती है। ऐसे में हमारे पास रिजर्व मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, तो उधार लेने की ज़रूरत नहीं होती, ज़रूरत नहीं रहती। सबसे बड़ा फ़ायदा FOREX RESERVE का ये है। और ये, ये महसूस कर रहे हैं श्रीलंका, बांग्लादेश, सॉरी पाकिस्तान जैसे देश जिनके पास फोरेक्स नहीं है, और हर दिन आप अखबार में पढ़ते होंगे आज उससे उधार मांगे, आज उससे उधार मांगे, ताकि बिल पेमेंट कर सके। भारत की ऐसी स्थिति न है न आने वाली, क्योंकि हमारे पास 16 महीने का बिल भरने का पूरा स्टॉक पड़ा है। पहली चीज़। दूसरी बात, हम उधार दे सकते हैं, हम उधार दे सकते हैं। और देखिए अब चीन के पास में सबसे ज़्यादा फोरेक्स है, उसका फ़ायदा वो कहाँ ले रहा है? वो अफ्रीकन कंट्रीज़ में बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रहा है, पाकिस्तान, श्रीलंका जैसे देशों को उधार दे रहा है। और इससे क्या होता है कि जब हम किसी देश को उधार देते हैं तो उधार देने से कई फ़ायदे हैं, वहाँ से हमें ब्याज भी मिलता है। दूसरी चीज़, वो देश जब भी कभी यूएनओ वगैरह में इंटरनेशनल मंच पर जब भी कभी वहाँ पे कोई भी पॉलिसीज़ वगैरह आती है तो वो देश हमारे साथ खड़े हो जाते हैं, सामान्यतः वो देश हमारे पक्ष में मतदान करते हैं। इसके अलावा हम उन देशों के अंदर विभिन्न सारे इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह के काम कर सकते हैं, हम उन देशों के साथ व्यापार वाणिज्य बढ़ा सकते हैं। ये एक प्रकार का वो जो नव उपनिवेशवाद जिसे कहते हैं। और चाइना ने तो क्या किया, डेट ट्रैप कर रखा है पूरा का पूरा, मतलब ऋण दे के और उस देश को एक प्रकार से गुलाम बनाने का ये जो निकृष्ट कार्य है ये भी चीन कर रहा है।
तो हम जैसे भारत जैसे देश जो है, इनके पास अगर फोरेक्स अधिक होगा तो इससे क्या होता है, दूसरे देशों को उधार दिया जा सकता है, गरीब देशों को, ज़रूरतमंद देशों को। और हम अगर उधार देंगे तो निश्चित रूप से हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो मजबूत होती है। उधार देने से फॉरेन पॉलिसी मजबूत हो सकती है। इसके अलावा हम कई ऐड भी दे सकते हैं, ऐड मतलब अनुदान दे सकते हैं। जैसे जब नेपाल संकट में आया या चाहे भूटान संकट में आओ या अफ्रीकन कंट्री संकट में आओ, तब हमारे पास अगर फोरेक्स है तो हम उनको पैसे उधार दे सकते हैं। उधार दे के भी हम उनको अपने पक्ष में कर सकते हैं, तो उधार दे सकते हैं। अगर आपका फोरेक्स मजबूत है तो आप की फॉरेन पॉलिसी स्ट्रांग होगी, चाहे वो ऋण देकर हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे उनकी सिंपैथी, मतलब बहुत सारी चीज़ें, तो हम उधार दे सकते हैं। फोरेक्स मजबूत होने का दूसरा फायदा ये। तो अब देखते हैं तीसरा बिंदु कि फोरेक्स का तीसरा फायदा क्या है। अगर अपन तीसरे फायदे की बात करें यहाँ पे, तो तीसरा फायदा यहाँ पे सबसे बढ़िया जो फायदा मिलता है वो ये मिलता है कि हमारा रुपया जो है, हमारी जो करेंसी है वो मजबूत हो जाती है। कैसे देखिए, तो फोरेक्स जितना अधिक होगा करेंसी मजबूत होगी, हमारा, हमारी जो मुद्रा है ये मजबूत होगी। कैसे होगी देखिए, आपने दो शब्द सुने होंगे, एप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन और डीवैल्यूशन और रीवैल्यूशन। इसको किसी अलग वीडियो में समझाएंगे हम। मतलब मुद्रा का कमज़ोर होना डीवैल्यूशन और डेप्रिसिएशन, मुद्रा का मजबूत होना एप्रिसिएशन या रीवैल्यूशन, जो भी कहो उसको आप, ठीक है। तो रीवैल्यूशन, डीवैल्यूशन ये तो क्या होता है कि जब सरकार चाह कर करती है, और एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन ये मार्केट की शक्तियों के द्वारा किया जाता है। तो इनमें बेसिक फर्क है, किसी अलग लेक्चर में समझेंगे। तो इसको एक बेसिक एग्जांपल से समझिए। मान लीजिए कि, मान लीजिए कि भारत के मार्केट के अंदर मान लेते हैं दस डॉलर ही है, ठीक है, और भारत की मार्केट में सात सौ पचास रुपये है, ऐसा हम मान लेते हैं। तो सीधी सी बात है, एक डॉलर की रेट कितनी हो जाएगी, तो एक डॉलर की रेट हो जाएगी पचहत्तर रुपये, ठीक है, एक डॉलर की रेट पचहत्तर रुपये हो जाएगी। एक स्थिति ये बन रही है। दूसरी स्थिति क्या बन सकती है, मान लेते हैं कि फॉरेक्स अधिक हो गया, आपके जो फॉरेन करेंसी एसेट्स है ये बढ़ गए, फॉरेन करेंसी एसेट्स बढ़े, मतलब ये हुआ कि ये दस डॉलर के मान लेते हैं कि सौ डॉलर हो गए। इसके सामने हम ये मान लेते हैं कि हमारे जो रुपए हैं ये भी बढ़ के मान लेते हैं कि पाँच हज़ार हो गए, ठीक है। तो इस दूसरी स्थिति में क्या होगा, एक डॉलर की रेट क्या हो गई, एक डॉलर की रेट हो जाती है आपके पचास रुपए। ये हो गया एक दूसरी स्थिति। एक तीसरी स्थिति और समझते हैं। तीसरी स्थिति मान लेते हैं कि फॉरेन करेंसी एसेट्स गिर गए, मतलब फॉरेक्स कमजोर हो गया। अगर फॉरेक्स कमजोर हो गया तो मान लेते हैं कि ये जो दस है या सौ है उससे भी हम कम कर लेते हैं, या दस की जगह मान लेते हैं पाँच डॉलर हो गए। अब पाँच डॉलर हो गए और इधर मान लेते हैं कि पाँच सौ रुपये हो गए, तो पाँच डॉलर पाँच सौ रुपये हो गए, ये तीसरी कंडीशन। तो इसमें एक डॉलर की रेट क्या हो गई, इसमें एक डॉलर की रेट होगी सौ रुपये। तो इस तरह से विदेशी विनिमय कोष हमारे रुपए को कमजोर मजबूत करता है। अब आप इसको समझिए, ये तो थी एक सामान्य रेट, ये ये मान लेते हैं एक सामान्य रेट थी, तो अब इसमें सामान्य रेट थी। अब इसमें क्या हुआ, जब फोरेक्स बढ़ा तो जैसे ही फोरेक्स बढ़ा 10 से 100 हुआ तो हमारे रुपए की वैल्यू बढ़ गई। देखिए पहले जो पचहत्तर रुपए खप कर एक डॉलर आता था, अभी वही डॉलर पचास रुपए लेके आ रहा, मतलब यहाँ पे रुपया मजबूत हुआ। क्यों? क्योंकि आप समझ सकते हो कि जो काम पचहत्तर रुपए पहले कर रहे थे अभी वही काम पचास रुपए कर रहे हैं। तो जब भी फोरेक्स बढ़ेगा, जब भी आपके फॉरेन करेंसी एसेट्स बढ़ते हैं, तब यूँ कहिए कि रुपया मजबूत होता है। ठीक है, रुपया क्या होता है, मजबूत होता है। और सीधी सी बात है, और जब फॉरेन करेंसी एसेट्स घटती है तो सामान्यतः रुपया क्या होता है, कमजोर होता है। कैसे देखिए, जब आपके फॉरेन करेंसी जो थी ये आपके घट गई, तब आपके वही डॉलर सौ रुपये में खरीदना पड़ रहा है, तो रुपया मजबूत होगा। और अगर रुपया मजबूत होता है हमारा तो फिर क्या होते हैं, आयात निर्यात प्रोत्साहित और हतोत्साहित होते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि एक तीसरा सबसे बढ़िया फर्क ये पड़ता है कि हमारा रुपया मजबूत हो जाता है, हमारी करेंसी मजबूत होती है। तो करेंसी जब मजबूत होती है तो आरबीआई को इसको मैनेज करने में बड़ी आसानी होती है। ठीक है, हमारे यहाँ पे जो आ, हमारा जो एक्सचेंज रेट है आरबीआई के द्वारा, वो मैनेजिंग एक्सचेंज रेट है। मतलब ये हुआ कि रुपये की जो हमारी कीमत तय होती है ये पूर्ण रूप से मार्केट के ऊपर डिपेंड नहीं करती, आरबीआई उसमें हस्तक्षेप करके और उसको तय करती है कि रुपये की कीमत किस हिसाब से रखनी है। अदरवाइज रुपये को अगर खुला मार्केट पे छोड़ दिया जाए तो बहुत दिक्कत आ सकती है। आपको पता होगा दक्षिण पूर्वी एशिया संकट भी उत्पन्न हुआ था, ऐसे हो सकता है। तो आरबीआई के द्वारा एक प्रकार से रुपए की रेट एक प्रकार से मैनेज करने में आसानी होती है। तीसरा फायदा ये हो जाता है। इसके अलावा इसका क्या फायदा है? इसका फायदा ये है कि जो FOREX RESERVE है हमारे पास, इस रिजर्व को हम आरबीआई के पास नहीं रखते हैं। जनरली क्या करते हैं, हम इन्वेस्टमेंट करते हैं। हमारे पास जो भी अभी 608 अमेरिकन बिलियन डॉलर है, इसको हम क्या करते हैं, दुनिया के दूसरे देशों में, जैसे अमेरिका के अंदर हम ट्रेजरी बिल खरीद लेंगे, वहाँ जी शेयर खरीद लेंगे, बड़ी बड़ी जो दुनिया की बड़ी ग्लोबल बैंक है वहाँ पर हम ब्याज पे दे देंगे। तो इससे क्या होता है, हमें रिटर्न मिलता है। तो आरबीआई क्या करती है, आरबीआई इसको जो फोरेक्स है इसको एक सेफ जगह पे इन्वेस्ट करती है ताकि आरबीआई को फायदा हो सके। तो आरबीआई का फायदा होता है, आरबीआई को सरप्लस रहता है, मुनाफा मिलता है। तो एक फायदा ये भी है कि आरबीआई को इससे रिटर्न भी मिलता है। तो आरबीआई को ब्याज मिल जाएगा, रिटर्न मिल जाएगा, रुपया हमारा मजबूत होगा, हमारे को उधार कहीं मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा हमें जो है, हम दूसरे देशों को उधार दे के हमारे हमारी फॉरेन पॉलिसीज को मजबूत कर सकते हैं। तो ये सारे फायदे हमारे फोरेक्स के फायदे होते हैं, मजबूत होने के फायदे होते हैं। तो और भी बहुत सारे इसके एडवांटेज है, और कोई एडवांटेज है जो मेरे दिमाग में नहीं आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में डाल देना कि सर इसका भी फ़ायदा है। मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब आप पूरा वीडियो देख के और दो चार और एडवांटेज बताओगे, हालांकि बहुत सारे एडवांटेज है। तो ये था फोरेक्स, उम्मीद कर रहा हूँ आपके अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा।
मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा उसमें हम उन्नीस सौ इक्यानवे का आर्थिक संकट है और खाड़ी देशों के संकट है, इसके अलावा हम एसडीआर और आरटीपी का वीडियो है, इसके अलावा एक ये भी वीडियो डीवैल्यूएशन, रीवैल्यूएशन और एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन में क्या फ़र्क है, ये बेसिक इकोनॉमिक्स के वीडियो भी कंटिन्यू लाएंगे करंट के साथ साथ, ताकि आर्थिक समसामयिक भी आपका अच्छा हो और साथ साथ में आपका बेसिक इकोनॉमिक्स भी अच्छा हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट, मस्त रहिए, खुश रहिए और निरंतर पढ़ते रहिए।